हेलो दोस्तों मैं हूँ अब इसे एक आपका सेल्फ रिपेर गुरू जी तो दोस्तों आपने सही पहचाना था ये हॉंडा इंटर्न ही है और ये बहुत ही बैड कंडिशन में है हलाकि मैं इससे और ज्यादा खराब कंडिशन में खोज रहा था ताकि उसे रिपेर करने में उ मुझे मिला है कि स्क्रैप काई रेट में मुझे मिला थो मैंने इसे ले लिया और जितना में वर्स खोज रहा था इतना वार्स नहीं मिल पाया बड़ फिर भी इसे रिपेर करने में बहुत मज्usteा आएगा तो और आप इसका देख सकते हैं कंडिशन और सीट का कंडिशन आप देखी रहे हैं एक्छली जो हॉंडा की वेहिकिल्स होती है उसका बिल्ट क्वालिटी बहुत ही अच्छा होता है और अगर आप उसे थोड़ा भी केर से रखेंगे तो जल्दी वो स्पॉयल नहीं होता है और सेम कंडिशन इसका भी है इसे बहुत जादा एक कीक में स्टार्ट हो जाती है यहां पर आप इसके इंजन के साउंड को सुन सकते हैं प्लस यह चल चुकी है बट अभी भी इसमें टाइमिंग चेन का साउंड नहीं है और इसका इंजन जैसा कि इसके ओल्ड ओनर ने मुझे बताया है अभी तक इसका इंजन ओपिन नहीं हुआ है अगर करें अगर करें अगर करें अगर करें अगर कि वान लाक किलोमेटर प्लस चलने के बाद भी अभी तक इसमें वाइट स्मोक का प्रॉल्म नहीं आया है और मैंने इसे कुछ दिन राइड किया है तो इसके इंजन ओइल का लेवल भी है वो डाउन नहीं जा रहा है इसके माइल मिटर असेमली को अगर आप देखेंगे तो इसमें ये सोक कर रहा है 11,316 और ये बंद पर हुआ है और मुझे लगता है ये एक बार रोटेट करके फिर से यहाँ पर आया है ये एक्चुली मैं इसका थर्ड ओनर हूँ और उसने बोला है सेकंड ओनर ने कि जब उसने ये पर्चेस किया था एराउंड 6-7 यह पहले तो इसमें रेडिंग था 40,000 किलोमेटर और सेकंड ओनर ने इसे 70-80,000 किलोमेटर चलाया होगा और उसे ये भी याद नहीं है कि ये आप देख सकते हैं इसका जो बॉड़ी पैनल से वह सब कुछ फ्यड कर गया है और यहां पर इसके सीट का कंडिशन आप देख सकते हैं सब कुछ फोम यह सब सब कुछ बाहर निकल गया है तो इसी से आपको पता चल रहा होगा कि इसका कितना यूज़ ओगा मिनमम जो मैं इस्टिमेट कर रहा हूँ वह 1,11,316 इसके अलाबा इसका मीटर कब रुका कोई आइडिया नहीं है और बहुत ही इसका यूज़ वा है और यहां पर आप देख सकते हैं इसके बाडी में कोई मेजर रस्टिंग नहीं है बट बहुत सारा डेंट है यहां भी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डेंट है बट इसका जो पेंट है वो अभी भी ओजिनल है यह एक अच्छा पॉइंट है यह देखिए और यहां पे जो भी इसके ग्लासेज हैं फेड हो चुके हैं तूट चुके हैं और यहां पे एक स्टेपनी भी इसमें था बट मैंने अट परज करेंगे और यहां पे अगर आप देखेंगे नीचे में तो यह देखिए यह सब जुगार इसमें लगा हुआ है ज्यादा इसमें जुगार नहीं है बट कहीं कहीं जुगार यह सब यह देखिए यहां पे नट पे नट जुगार लगा हुआ है और यहां पे अगर आप मेबी कि यह रैटल करता होगा तो यह सब जुगार इसमें अंदर लगा हुआ है यह देखें इधर भी इसमें इस साइड से मुझे लगता है नहीं गिरा है या फिर थोड़ा बहुत अगर डेंट वहागा तो उसे पेंट किया गया होगा और ग्लासेज यह सब सब कुछ फेड है उसे अगर इस तरह से यूज किया गया है तो यह सब आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और अभी भी इसका जो माइल मीटर है वो काम नहीं कर रहा है बट स्पीडो मीटर काम कर रहा है और यहां पर अगर आप स्विच देखेंगे तो स्विच से भी आपको पता चलेगा कि इ देखेंगे और इसके जो हैंडल ग्रिप्स है यह बहुत ही ज्यादा हार्ड हो चुका है थोड़ा भी इसमें सॉप्टने सब नहीं बचा है और यहां पर इसका कंडिशन आप देखी सकते हैं बहुत ही अगली नीचे भी पूरा अगली जो भी फाइबर पार्ट है वो कंप अनहीं बरटबी इसका जो लिंक दूश है वो थैंस एक यह दिक क्योशन है और इसका जो मड़गाड और इसमें मेजर तो नहीं है बट जगा जगा से रस्टिंग यह रए गया है और इसमें play भी है जो कि bad roads में आपका sound create करता है ये ये sound आपका create कर रहा है और जो headlight doom है ये भी damage है यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर भी quick का जुगार इसमें लगा हुआ है तो एक ये panel fiber का है और एक ये panel fiber का है बांकि जितना भी panelize में सारा metallic है जो कि हम लोग paint करेंगे और ये store हो जाएगा और ये दोनों panel जो कि ठूट चुका है उससे हमें replace करना पड़ेगा और एक चीज़ जो कि आप मुझसे पूछना चाहेंगे कि इसे चलाने में कैसा फीला रहा है तो दोस्तों ये 16 years old vehicle है और more than 1 lakh km कभर्ज कर चुकी है बट फिर भी इसे चलाने में बहु बहुत मज़ा रहा है मेरे पास स्कूटर से मोटर साइकिल है फोर स्टॉक है टू स्टॉक है बट फिर भी जब मैं इसे चलाया तो जब मैं इसे लेकर आ रहा था जहां से मैंने इसे लेकर आया है वह एरांड 120 km दूड है बट मुझे पता ही नहीं चला कि 120 km कैसे क्रॉस यह चलाने में मतलब इसे चलाने के बाद मुझे कोई गीरलेस स्कूटर चलाने का मन ही नहीं कर रहा है और मतलब इतना स्टेबल और इतना मज़ा रहा लगड़ा था कि मतलब बहुत अच्छा फील आ रहा था और मैंने इसे रांड अभी मेरे पास यह आ करके वन वीक भी न मेरे पास एक बजाज लीजेंड भी है बट उसमें कभी-कभी होता है कि सिंगल किक में वह स्टार्ट नहीं होती है बट इसे मैंने देखा है बारिस में इसी तरह यह ख़ई रहती है और वह सीट पर मैं पॉलिश नी डाल देता हूं ताकि उसके अंदर पानी नहीं जाए और फिर भी एक किक अगर मैं इसे अफलाई करता हूं तो यह स्टार्ट होती है एक किक में यह स्टार्ट होगी ही होगी यह इसका गैरइंटी है तो दोस्तो आपने भी कभी होंडा इंटर्नो अगर चला है तो नीचे comment box में अपना experience ज़रूर सायड कीजीगा कि आपको कैसा करेंगे तो आप इसे कितने में पर्चेस करेंगे और मैं आपको इसके इंजन का पार्ट भी दिखाता हूं अंदर में इसका क्या कंडिशन है वो भी आप देखिए तो मैंने इसे दो कारण से सेलेक्ट किया था एक तो यह कि यह बहुत ही चादा चीप रेट में मिल रहा था से क्लारिट में इस से कम इसका रेट होई नहीं सकता है अगर इस सक्षक में भी बेंचे तो आपको आया है exactly उसी तरह से है ये और मैंने इसके owner से पूछा था तो उसने बोला मुझे कि उसने बस एक बार इसका clutch plate replace करवाया था और उसके बाद उसने 70-80,000 चलाया बट इसमें कोई खर्चा नहीं कोई कुछ भी उसने नहीं करवाया और अगर आप देखेंगे इसके engine को तो बहुत ही सही condition में अभी भी है और जो भी इसका nut, bolt जो भी है सब original condition में है untouched engine है तो इसलिए मैंने इसे चूच किया हाला कि अगर आप इस तरह का कोई scooter purchase करने जाएंगे और आप अगर इसे open करके देखने लगेंगे तो तो जो सेडर रहता है वो डर जाता है कि यह क्या कर र से कुछ repair जुगार यह सब कुछ नहीं है और मैंने इसके कभर को भी open करके देखा था तो यहां पर वाइल सब कुछ सही circulation हो रहा है और इसमें एक बहुत बार demerit है जो कि मैं आपको थोई दिर के बाद बताऊंगा जिसके कान मुझे यह थोड़ा सा disturb कर रहा है और यहां पर देखिए इसके अंदर और सही वाइल का circulation है यहां पर आप देखेंगे यह सही वाइल सब कुछ बाहर आ रहा है फ्लो सही है इसका वाइल आपको बाहर दिख रहा होगा अंदर भी दिख रहा होगा तो circulation सही है और engine का condition भी सही है हाला कि अगर इतना कुछ अगर आप ओपेन करेंगे सेलर के सामने तो वो थोड़ा सा डिस्टर्व हो जाता है और एक जो डिमेरिट है मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या डिमेरिट है यहां पे अगर आप देखेंगे तो इसमें भी इसका जो एर फिल्टर है उसका डिजाइन सही नहीं है और इसमें भी SS की तरह एर फिल्टर को भी rear mudguard की तरह यूज किया गया है और आप देख सकते हैं यह सही डिजाइन नहीं था यह और पूरा जो भी sand mud सब कुछ यहां तक आ जाता है और यहां पे देखिए कार्बुरेटर का condition कितना गंदा है हाला कि जो wiring है इसमें अभी भी बहुत ही अच्छे condition में है और यह जो ignition coil है यह भी original ही है सब कुछ कार्बुरेटर ही है सब सब कुछ original इसमें लगा हुआ है Actually Honda का जो quality रहता है अगर आप थोड़ा भी maintain कीजिएगा अगर तो 15 years 16 years तक उसमें कुछ भी नहीं होता है और यहां पर यही प्रूब होता है आप अगर इसके engine के आवाज को सुनेंगे तो अभी भी जो इसके owner ने मुझे बताया है कि उसने कभी कोई काम नहीं किया हला कि अगर कोई भी owner कुछ काम कराता है तो वो बोलता है कि देखिए मैंने इसमें इतना किया वो किया मुझे इतना खर्चा लगा और यहां पर आप देख सकते हैं इसका condition बट प्रॉलम यह भी नहीं है प्रॉलम मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर मैंने इसके air filter को मैंने open किया है यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसके air filter को मैंने open किया हुआ है यह देखिए मैं पहले बाहर निकाल ही लेता हूँ उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसका air filter का condition यह देखिए अगर आप कोई भी second hand vehicle purchase करते हैं तो सब कुछ आपको एक बार check करना चाहिए बट थोड़ा सा difficult हो जाता है अगर seller आपके साथ corporate नहीं करे तो और इसका जो air filter का design है सच मुझ सही नहीं है SS जो road वाला था उसमें भी यही problem था और इसमें भी थोड़ा सा air filter का issue है बट अगर आप city में चलाते हैं तो उत्मा problem नहीं है अगर अच्छा road है यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो इसका air filter है यह देखिए यह box में हटा देता हूँ और यहाँ पे इसका air filter है यह देखिए इसका air filter अब आप कहेंगे इसमें क्या problem है अगर air filter है तो इससे आप replace कर दिए यह healthy हो जाएगा कोई problem नहीं है और अभी भी अगर आप इसके air filter को देखेंगे तो आपको cleaning लग रहा होगा तो आ अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो यह देखिए इसके air filter में जगा जगा च्छेद है यह देखिए यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा यह देखिए यह देखिए यहाँ भी च्छेद है यहाँ पे और देखिए यहाँ भी यह देखिए और एक बार अगर air filter में हो हो जाता है तो ये को घराइटर्टि पास करता है जो डोट्टि एर रहता है जिसमें ड्स होता है ओडाइटली पास करता है और देखिए यह हम पर अगर आप ध्या esse देखेंगे तो तो इसमें किसी ने जुगार भी लगाया है इसे जो होल हो गया है उसे चिपकाने का भी कोशिस किया है और अगर आप इस एयर फिल्टर को और करीब से देखेंगे तो यहां पे यह जो एयर फिल्टर है यह 2011 के 6th मन्त का है मतलब की around 9 years old है यह देखें यहां पे आप देखेंगे तो एक्चुली जब इसका parts मिलना बंद हो गया होगा तो जहां पे इसके owner ने इसे servicing के लिए दिया होगा वो mechanic इसके parts को सर्च ही नहीं करता होगा अब जाहिड सी बात है local market में भी इसका parts मिलना तुरा मुस्किल होता है और वो ज़्यादा tension लेता नहीं होगा simply वो इसका petrol ले clean कर देता होगा इसी filter को और बोलता होगा कि हां service नहीं हो गया तो यह जो एर फिल्टर है around nine years old है और इसका क्या condition है आपने देखा है अब filter का कोई बात नहीं इस पे तो replace किया जा सकता है 100 200 300 जो भी है but main problem यह होता है कि यहां से जो air है dirty air यह directly जाता है आपका carburetor में carburetor तक भी जाता तो कोई problem नहीं है बट वो carburetor से होते वे वो engine में चल जाता है और वहां पर engine में अगर combustion chamber में आपका dust जाता है तो आपके engine block और piston को वो damage करता है हाला कि अभी इसमें ज़्यादा मुझे problem दिखा नहीं white smoke भी दिखा नहीं और cheap rate में मुझे मिल रहा थ तो मैंने ले लिया बट अगर आपके पास भी कोई अगर scooter या motorcycle है और इस तरह का mistake करते हैं जुगार लगा करके clean करके air filter को use कर रहे हैं और इस तरह का hole हो गया है तो वो आपके engine को damage कर रहा है day by day और यहां पर मैं आपको दिखाता हूं इसके air filter का जो horse pipe है वहां पर मैंने अभी finger दिया है यहां पर आप देखिए यह है इसका condition जो unfiltered air है with dust and everything वो directly जा रहा है और जब मैं इसका carburetor open करूंगा तब आप देखिए हैं कितना इसके अंदर impurities मिलेगा आपको और यह पूरा sand और dust है जो कि filter अच्छा ना होने के कारण डायरेक्ली engine में जा रहा है और यह देखिए यहां पर यह filter box है इस horse pipe से होते वे वो carburetor में जा रहा है और यह manifold होते हुए यह आपका valves के through आपका combustion chamber में जा रहा है और पूरे आपके block और piston को spoil कर रहा है बट इसका जो block piston होगा उसका condition बहुत ही गंदा होगा और मुझे इसे clean करना होगा तो तब जा करके वो जितना भी है impurities उसके अंदर से निकलेगा यह देखिए यह condition होता है तो इस scooter में जो सबसे बड़ा demerit लगा मुझे वो यही लगा और इसके वज़ा से एक हासता खेलत है engine damage हो रहा है day by day और यह बात मैंने उसी समय इसके old owner को मैंने दिखाया तो उसने भी accept किया कि एक बहुत परा mistake है और गलती एक्चुली उसकी भी नहीं थी वो mechanic को देता था और वो servicing regular कवा आता था बट इस तरह से mechanic ने किया है और इसने ध्यान नहीं दिया हाला कि गलती मै mechanic का भी नहीं बोलूँगा अब उसे भी बहुत सारे vehicles को service करना होता है तब जाकर के उसे एक amount मिलता है अब कोई एक filter के लिए वो दिन भर इधर से उधर market में search नहीं कर सकता है तो वहीं बात होता है उसने clean करके लगा दिया और इस तरह से मतब फटा हुआ था और direct clear जा रहा है तो यह है कोई बात नहीं हम लोग इसे repair करेंगे और इसे भी हम लोग वास कर लेंगे और engine अभी भी बहुत ही अच्छे condition में आपने देखा है wiring harness की मैं बात करूं तो बहुत ही अच्छे condition में इसका wiring harness है और कोई भी चुहा इधर उधर जुगार यह सब कुछ नहीं लगा देखेंगे कि यह fuel tap में यह cable क्यों लगा हुआ है तो यहां से यह actually tank के पास control होता है यह देखें इस तरह से यह काम करता है और बहुत ही अच्छा design है unique design है और जो silencer muffler है इसमें कोई भी rusting या कोई भी hole नहीं है बहुत ही अच्छे condition में है आप Honda से जो expect करते हैं वो सब कुछ आपको इस scooter में मिलेगा बहुत ही अच्छे condition में है इतने चलने के बाद भी और इसका footrest भी यहां पे कोई भी गिरने का कुछ भी निसान नहीं है बहुत ही अच्छे condition में यह इसका जो frame है इसमें rusting है बट कोई भी rusting ऐसा नहीं है कि जो कि बहुत ही deep हो serious हो जब इसे हम लोग paint करेंगे इस पर primer चराएंगे तो यह normal हो जाएगा बहुत ही अच्छे condition में आ जाएगा और अभी भी यह बहुत ही strong है ऐसा नहीं कि कोई serious corrosion हो गया है बहुत ही अच्छे condition में है टैंक की भी अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही अच्छे condition में है और अंदर में बहु ज्यादा dirty है बट रस्टिंग अभी थोड़ा सा भी इसके अंदर नहीं है तो टैंक भी बहुत ही अच्छे condition में है और इसका cap अगली दिख रहा है तो इसे हम लोग paint करेंगे और इसका जो fiber part है यह dull हो गया है और यह UV rays से होता है और यह normal है तो हम लोग try करेंगे कि यह नया panel अगर मिल जाए तो ठीक है नहीं तो at last इससे matte black से paint करके काम चलाना पड़ेगा हाला कि मैं वो matte black हमेशा prefer नहीं करता हूं जब कोई last option हो तभी मैं करता हूं और यहां पे अगर इसके key को देखेंगे तो यह देखें यह hero Honda का है actually तो मुझे यह pleasure का लग रहा है यह जो key set है यह change हुआ होगा और इसी से पता चलता है कि यह scooter है कितना चला होगा यहां पर अगर आप इसके kick lever को देखेंगे तो यहां से यह lose है और अगर आप इसे इसी तरह use करेंगे तो यह जो इसका spline है यह damage हो जाता है और फिर complete engine ही open करना पड़ता है इसको change करने के लिए बहुत आप जुगार लगाते हैं यहां पर की weld ही करा देते हैं तो वह सुरू में तो काम कर जाता है बट बाद में उसे कट करके निकालना पड़ता है तो अगर इस तरह का problem आपके वेहिकिल में भी है अगर scooter है या motorcycle है किसी का भी अगर की cleaver आपका इस तरह से lose है तो इसे आप tight कर न होता है तो यह play नहीं होना चाहिए spline को damage कर देता है और यहां पर इसके floor का condition आप देखी रहे है मैट और नीचे जो base है बहुत ही critical condition में है और यहां से भी पता चलता है जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि यह जो scooter है बहुत ही ज़्यादा use किया गया है यहां पर दे का जो parts है goa में बहुत ही ज़्यादा easily मिल जाता है तो मैं request करूँगा कि वह goa में कौन सा address है उसका कौन सा shop है आप नीचे comment box में मुझे जरू बताएगा क्योंकि अभी तो locally मुझे इसका parts नहीं मिल रहा है मैंने online बहुत सारा order किया है और अगर goa में available है easily इसके parts तो मैं एक बार वहाँ पर जाकर के visit कर लूँगा आप shop का address जरूद दे दिजेगा बहुत ही ज़्यादा helpful होगा internal lovers के लिए तो दोस्तो यही था इस वीडियो में मैं आप लोगों को हमारे new family member से introduce कराना चाह रहा था और आप नीचे comment box में बताईए कि यह new family member कैसा लगा आप लोगों को और नीचे बताईए कि इसमें क्या-क्या हमें change करना चाहिए क्या-क्या modify करना चाहिए इसका color यही ठीक है कि तो paint अभी थूरा सा problem है तो पहले इसे हम लोग अच्छे से clean करेंगे एक एक parts को अच्छे से servicing करेंगे जो basic servicing होता है जो जो part में problem है जो mechanical side है उसे हम लोग सही करेंगे mechanically ऐसे तो यह फिट है लेकिन बहुत कुछ इसमें damage है वो हम लोग इसका सही करेंगे seat बहुत ज्यादा अगली है उसे भी हम लोग change करेंगे उसके बाद जब rainy season थोड़ा सा बरसात कम होगा तो हम लोग इसको completely look wise इसे restore करेंगे at present हम लोग mechanical ही इसका cover करेंगे और basic servicing और उसके बाद पुड़ा इससे हम लोग new बनाएंगे और मुझे लगता है कि इसका फाइवर portion है अगर इसका parts मिल जाए तो बहुत ही अच्छा होगा हला कि मिलना चाहिए मिलता तो है बट अगर after market में अच्छा part नहीं मिलता है तो फिर वो quality नहीं रहता है तो वो बुड़ा लगता है तो हम लोग try करेंगे कि इसका ज्यादा से ज्यादा parts मिल सके और इसे हम लोग बहुत ही अच्छे से restore कर सके और इसे complete showroom condition में convert करना है एक एक part को और जो भी इसमें zinc coating है जो भी resting है जो की wear कर चुका है nuts bolts सब कुछ को zinc coating भी किया जाएगा और बहुत ही अच्छे condition में यह आएगा और यह एक family member है हाला कि एक दो family members और add होने वाला है तो उसके लिए आप wait कीजिएगा बहुत ही जल्दी आने वाला है तो दोस्तों प्रीज टो को like किया अपने दोस्तों में share के channel subscribe किया और साथ बेल आइकोन को प्रेस किये ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए लाओ तो आपको उसका notification मिल सके और आप उससे सबसे पहले देख सके है अने ट्लास थैंक्यू थैंक्यू पर वाचिंग मिलते है नेक्ट वीडियो में